जनपद के एकमात्र नेचुरोपैथ डॉक्टर राजेश मिश्रा लोगों को निरोग रखने के लिए समय समय पर प्रकृति से जुड़ने का आह्वान करते हैं। इसके लिए आम जनमानस को जगाने के उद्देश्य से वह अब तक कई यात्राएँ कर चुके हैं। इसके अलावा चौका चेतना के माध्यम से भी आम जनमानस को जगाने का प्रयास कर चुके हैं। अब उन्होंने एक बार फिर से यात्रा के माध्यम से समाज के लोगों को निरोग रखने का मंत्र लेकर लोगों के बीच जाएँगे। इस बार उन्होंने चीनी मादक द्रव्य, मांस छोड़ो और प्रकृति से नाता जोड़ो का संदेश देने के लिए कायाकल्प केंद्रम से सांडी अभ्यारण्य तक की पद यात्रा 12 मार्च रविवार को प्रातः सात बजे कायाकल्प केंद्रम से प्रारंभ होगी। कायाकल्प केंद्रम के संस्थापक व वरिष्ठ नेचुरोपैथ डॉक्टर राजेश मिश्र के नेतृत्व में होने वाले इस पदयात्रा में सात से आठ पदयात्री और कुछ सहयोगी रहेंगे। यात्रा मार्ग पर स्थित गांवों में सभाएँ करते हुए आगे बढ़ेगी।
12 मार्च को प्रातः सात बजे कायाकल्प केंद्रम से सांडी पश्चिम बिहार के लिए पदयात्रा प्रारंभ हो गई, जिसमें सात आठ सदस्य पदयात्रा करेंगे, चार पाँच हमारे सहयोगी रहेंगे। यात्रा का उद्देश्य स्वास्थ्य जागरूकता है। स्वास्थ्य जागरूकता के लिए हम तीन बिंदुओं को विशेष रूप से ले रहे हैं, चीनी, मादक द्रव्य और मांस छोड़ो, प्रकृति से नाता जोड़ो। इसकी तो विवेचना मैं करूंगा। इसके पास हमारे पास हैंडबिल है, पम्पलेट्स हैं, हर कैंडिडेट रास्ते में जो मिलते जाएंगे उनको देंगे भी। बीच बीच में नुक्कड़ सभाएं होंगी, गांव में सभाएं होंगी, समूह को संबोधित किया जाएगा कि स्वस्थ रहे बिना मनुष्य कुछ नहीं कर सकता है। पहली आवश्यकता है अच्छा स्वास्थ्य। हम ग्रामीण जो गांव पड़ेंगे यहाँ से लेकर के सांडी तक, उनको विशेष रूप से संदेश देना चाहता हूँ कि आप अपने जीवनचर्या, अपनी दिनचर्या, अपनी ऋतुचर्या ऐसी बनाएं ताकि बीमारी ही न पड़े। आप बड़ी जनहानि हो रही है, तमाम दुर्घटनाएं हो रही हैं मादक द्रव्यों के सेवन से। उसी प्रकार चीनी और मांस से कितनी हानि हो रही है, इस पर मैं बहुत बड़ी चर्चा करूंगा और चर्चा करते हुए ये यात्रा लगभग छः सात।
हरदोई से अखिलेश सिंह की रिपोर्ट।